Hello parents, dear parents, welcome my channel Parents Help. My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Dear parents, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बरसात का मौसम चल रहा है और बरसात के मौसम में थोड़े से चेंजेस आते हैं, मौसम में तो चेंजेस आते ही हैं, साथ ही साथ अगर हम अपना ख्याल ठीक से नहीं रखते, अपने बच्चों का ख्याल ठीक से नहीं रखते, यदि हम उनके खाने को इम्प्रूव नहीं करते हैं तो बच्चे बीमार पड़ने लग जाते हैं। बरसात के मौसम में ऐसा होता है कि बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती हैं, जैसे कि बच्चे को लूज़ मोशन बहुत ज़्यादा होते हैं, बच्चे को इन्फेक्शन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं, फ्लू होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। कभी कभी बच्चे सर्दी में आ जाते हैं तो बच्चे को बहुत ज़्यादा निमोनिया भी देखने को मिला है। तो ऐसे कंडीशन में यदि आप बरसात का मौसम है और आपके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं तो कुछ आ, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कि कैसे हम अपने बच्चों की केयर करें। क्योंकि क्या होता है कि जब बर, बरसात का मौसम होता है तो बच्चों में ही नहीं बड़ों में भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। हमारी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है, हम एवरी टाइम बहुत ज़्यादा लेथार्जिक फील करते हैं और ठीक से डाइजेशन नहीं हो पाता, डाइजेशन प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो जाती हैं बच्चों में भी बड़ों में भी। तो बहुत ज़्यादा स्पेशल केयर करने की ज़रूरत होती है यदि बरसात का मौसम है। देखिए हम क्या करते हैं कि बरसात का मौसम है और जब फर्स्ट रेन होती है, सेकंड रेन होती है, हम खुद भी नहाते हैं, अपने बच्चे को नहलाते हैं, एंजॉय करते हैं। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि उस सिचुएशन में हम बीमार पड़ जाते हैं या फिर हम घर में ये सोचते हैं कि बारिश का मौसम है, बारिश हो रही है तो कुछ स्पाइसी हो जाए, कुछ पकौड़े सकौड़े हो जाएं, तो ये सारी चीज़ें हमारे चलते रहती हैं। लेकिन हमें थोड़ा सा अपना जो खान पान है उसको इम्प्रूव करना है, क्योंकि ये हमारे बच्चों की सेहत को बिगाड़ सकता है। बरसात का मौसम खान पान को लेकर बहुत सावधानीपूर्वक होना चाहिए, क्योंकि इस समय बहुत सारे कीटाणु, वॉर्म्स, इंसेक्ट्स, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। घरों में आपको देखने को मिल जाएंगे, आपको छोटे छोटे कीड़े मकोड़े देखने को मिल जाएंगे। ये खान पीन में भी जो ग्रीन वेजिटेबल्स होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे। तो इस समय हमें थोड़ा सा चूजी होने की ज़रूरत होती है कि हम किस तरीके से अपने खान पान को मेंटेन करें जिससे हम एनर्जेटिक रहें, हम बीमार भी ना पड़ें और हमारे बच्चे भी बीमार ना पड़ें। तो यहाँ पर मैं कुछ आपको बताने वाली हूँ कि क्या चीज़ें हमें बिल्कुल नहीं करनी, अवॉइड करनी है बरसात के मौसम में, जो कि हमारे बच्चे की तबीयत को ना बिगाड़ दें। तो सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है, देखिए कि जब बरसात का मौसम आता है तो नेचुरली क्या होता है, बहुत ह्यूमिडिटी वाला टेम्परेचर हो जाता है, बहुत स्वेटिंग होती है, चिपचिपाहट होती है, बहुत सफोकेशन सी होने लगती है। तो ऐसे सिचुएशन में आप यदि अपने बच्चों के लिए ए सी या फिर कूलर यूज़ कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, रात के समय अपने बच्चों के जो बॉडी पे हल्के फुल्के मॉइस्चर लगा के रखें, जिससे कि ड्राइनेस थोड़ी सी कम रहे। बच्चे को डायरेक्ट ए सी या कूलर के सामने ना सुलाएं, क्योंकि बच्चे बहुत जल्दी बच्चों को ठंड लग सकती है, बच्चे को फ्लू हो सकता है, वायरल हो सकता है, प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ तक कि जैसा कि मैंने बताया निमोनिया होने के भी चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो कोशिश करें ए सी को अवॉइड करें, आप फ़ैन यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा गर्मी है तब आप ए सी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन टेम्परेचर मेंटेन करके रखें रूम का, और डायरेक्ट बच्चे को ए सी कूलर के सामने आपको नहीं सुलाना है, ठीक है, अवॉइड करना है। दूसरा आपको क्या करना है कि बच्चे को बहुत ज़्यादा आपको स्पाइसी नहीं खिलाना। इस समय जैसा कि मैंने बताया डाइजेस्टिव प्रोसेस थोड़ी स्लो हो जाती है, इश्यूज़ रहते हैं डाइजेस्टिव में, तो आपको बच्चे को तो बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं खिलाना। बच्चे के लिए ये पाचन के लिए अच्छा नहीं है, हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, बच्चे को लूज मोशन हो सकते हैं। तीसरा, पानी जो आप भी आप जो पिला रहे हैं तो उसको आप बॉईल करके पिलाएं। जो भी पानी पिला रहे हैं बच्चे को बॉईल कर लें, फिर उसे ठंडा करके आप अपने बच्चे को पिला सकती हैं। कहीं भी बाहर का पानी आप अपने बच्चे को ना दें, क्योंकि बरसात के मौसम में वाटर बॉर्न डिजीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं, जिससे क्या हो सकता है कि जैसे बच्चे को जॉन्डिस है, मिजल्स हैं, इस तरीके की प्रॉब्लम्स बच्चे को हो सकती हैं। नेक्स्ट और क्या ध्यान रखना है, ग्रीन वेजिटेबल्स अगर आप खिला रहे हो तो बहुत ध्यान से खिलाओ, अदरवाइज़ बिल्कुल अवॉइड कर दीजिए, क्योंकि इस समय बहुत छोटे छोटे वॉर्म्स, कीड़े वगैरह इन सब चीज़ों में होते हैं जो कि आपके बच्चे को बीमार कर सकते हैं, आपको बीमार कर सकते हैं। तो ग्रीन वेजिटेबल्स बिल्कुल अवॉइड करें। स्ट्रीट फूड है ये अवॉइड करें, जैसे पक, आ, पानी के पकौड़े और भल्ले, टिक्की, ये सब चीज़ें बिल्कुल आपको जो स्ट्रीट फूड हैं, मोमोज़ लाइक, ये सब चीज़ें आपको अवॉइड करनी है, अपने बच्चे को बिल्कुल भी नहीं देना। ये आप अपने बच्चे को खिलाओगे तो इस समय बाहर, जैसे कि मैंने बताया, जो वेदर होता है, चेंजेस होता है बरसात के मौसम में, बहुत सारे कीड़े मकोड़े, इंसेक्ट, वॉर्म्स, बैक्टीरिया ये सब पनपने लगते हैं। तो बाहर जो स्ट्रीट फूड है उस पर ही आप डेफिनेटली आपको मिल जाएंगे और आप खाते हो उन सबको तो निश्चित तौर पर बच्चे बीमार पड़ेंगे, आप भी बीमार पड़ेंगे। तो स्ट्रीट फूड बिल्कुल अवॉइड करना है। प्री कट फ्रूट्स, अगर आप पहले से ही आ, कुछ फ्रूट्स कट करके रखे हुए हैं, कटे हुए हैं, तो वो बिल्कुल जो प्री कट फ्रूट्स हैं वो बच्चे को बिल्कुल भी नहीं देने, क्योंकि उनमें डेफिनेटली जर्म्स, बैक्टीरियाज घुस जाएंगे और आप जब उनको बच्चे को खिलाओगे तो वो बीमार पड़ जाएंगे, लूज मोशन हो सकते हैं, सीवियर डायरिया हो सकता है। तो कोशिश करें अवॉइड करें, ये आपको नहीं देने हैं। पानी बिल्कुल आपको बॉयल करके पिलाना है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। बरसात के मौसम में जो नॉन वेज है वो भी आप कम कर दें। यदि आप अपने बच्चे को फिश, मीट, मटन, चिकन ये सब चीज़ खिलाते हैं तो ये भी बिल्कुल आप अवॉइड कर दें। ये भी बरसात के मौसम में बिल्कुल सेफ़ नहीं होते हैं, फ्रेश फिश वगैरह या नहीं मिलती हैं।
आ, तो ऐसे कंडीशन में आप इनको बिल्कुल अवॉइड करें, ये सब चीज़ें अपने बच्चे को ना दें। बस आपको ध्यान रखना है कि बरसात के मौसम में ये सारी चीज़ें नहीं देनी। अगर आप इन सब चीज़ों को ध्यान में रखोगे तो आप अपने बच्चे को प्रोटेक्ट कर पाओगे, ठीक है। अब आपको क्या-क्या देना है बच्चों के लिए जो कि बरसात के मौसम में सेफ़ है। आप बरसाती मौसम में जितना हो सकता है आप अपने बच्चे को जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो आप अपने बच्चे की डाइट में इंक्लूड कर सकती हैं। जे जो ये ड्राई फ्रूट्स होते हैं इम्यूनिटी बूस्टिंग होते हैं और आप अपने बच्चों को ये खिलाते हैं तो उनका जो माइंड है वो उसका जो अच्छे से डेवलपमेंट होता है, ऑल ओवर बॉडी के लिए ये बहुत अच्छे होती है, तो ये आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। फ्रिज में रखा हुआ फूड है, रखा हुआ है, काफ़ी ठंडा है, एक दिन पुराना है, बिल्कुल नहीं देना, बिल्कुल फ्रेश फूड आपको अपने बच्चे को देना है। प्यूरीज़ खिलाइए आप अपने बच्चे को, प्यूरी बहुत अच्छी होती हैं। कच्चे फ्रूट्स के आ, के साथ आप अपने बच्चे को कोशिश करें कि प्यूरी फॉर्म में दें, पका हुआ दें तो ये ज़्यादा अच्छा रहता है। स्प्राउट, अगर आप रॉ स्प्राउट अपने बच्चे को दे रहे हो उसकी जगह आप थोड़ा सा स्प्राउट्स को बॉईल करके दें तो वो ज़्यादा हेल्दी रहेगा, ठीक है। इसके साथ आप मल्टीग्रेन्स के मल्टीग्रेन आप यूज़ कर सकते हैं, सेरेलेक दे सकती हैं, स्मूदी बना के दे सकती हैं, आ, तो ये सारी चीज़ें आप अपने बच्चे को बना के दे सकती हैं, ये बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। मल्टीग्रेन का आप हलवा बना के दे सकते हैं, मल्टीग्रेन का आप चपाती बना के दे सकती हैं, आप दलिया अपने बच्चे को बना के दे सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें आप बच्चे को बरसाती मौसम में दे सकती हैं। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि आपको चॉप्ड चीज़ें बिल्कुल नहीं देनी है, फ्रिज में रखी हुई नहीं देनी है, सादा पानी नहीं देना, देना तो फिल्टर वाटर पिलाइए या फिर बॉइल्ड वाटर आप अपने बच्चे को पिला सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अवॉइड करें कि अननेसेसरी अपने बच्चे को बारिश में ना भीगने दें, क्योंकि पहले जैसी ये बारिश नहीं है, एसिडिक बारिश होती है, बच्चे की स्किन को प्रॉब्लम हो सकती है, स्किन रैशेस हो सकते हैं बच्चे में, बच्चे की स्किन पर, तो इसलिए बच्चे को अननेसेसरी बारिश में ना भीगने दें, ठीक है। तो इन बातों को आपको ध्यान में रखना है। तो I hope my dear mommies, ये कुछ छोटी सी टिप्स मैंने बेसिक टिप्स आपको आपके साथ शेयर करी, जो कि मैं अपने बच्चों के साथ हमेशा इन सब चीज़ों को फॉलो करती हूँ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव आप पाना चाहते हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।